Hi, welcome back. तो आज हम कवर करेंगे सोम के चैप्टर के क्वेश्चन नंबर 201 से लेकर 220 तक। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 201 में है कि एक रोड है जिसकी लेंथ 1000 mm है, जिसका डाया 12 mm है। हम उसमें कितना लोड लगाएं कि उसमें डिफॉर्मेशन जो एलोंगेशन हो वो 0.045 mm हो। और ई की वैल्यू यहाँ पे गिवन है, तो हमें पता है कि ई होता है P by A upon delta by L, और यहाँ से P की वैल्यू हम निकाल लेंगे जो कि आएगी E delta A divided by L। यहाँ पे बस डायमेंशंस का, यूनिट्स का ध्यान रखना है क्योंकि ये केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में है, तो हम बाकी सबको भी सेंटीमीटर में कन्वर्ट करके ही लिखेंगे ताकि हमारा आंसर हो वो केजी में आ जाए। तो 2 × 10⁶ डेल्टा 0.045 है, 10 से डिवाइड कर देंगे, सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो गया। Pi by 4 into 12 mm है तो सेंटीमीटर में 1.2 हो जाएगा, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई 1000। तो इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा वो ऑप्शन बी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 702 है कि एक स्ट्रक्चर है इस तरीके से, ये कब स्टेबल होगा? जब x और y में क्या रिलेशन हो कि ये स्ट्रक्चर स्टेबल हो। यहाँ पे डायग्राम में जो दिख रहा है उसमें ऐसे तीन एरो इसने दिखाए हैं, it means यहाँ पे तीन रिएक्शंस आ रहे हैं। लेकिन अगर इस तरीके से तीन रिएक्शन है तो x और y की कुछ भी वैल्यू हो, ये स्ट्रक्चर हमेशा स्टेबल ही होगा। तो यहाँ पे ये एरो इसने गलती से लगा दिए हैं, ये दोनों एरो हैं, ये इसने गलती से लगा दिए हैं। ये वर्टिकल लाइन बनानी थी x mark करने के लिए, एरो इसने ऐसे लगा दिए गलती से। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर है बेसिकली। ये हिंज है और यहाँ पे लोड यूडीएल लग रहा है, यहाँ पे यूडीएल लग रहा है। अभी हिंज सपोर्टेड है तो मोमेंट तो रेजिस्ट कर नहीं पाएगा, तो ये तभी स्टेबल होगा जब इस पे रिजल्टेंट मोमेंट जीरो हो। अगर रिजल्टेंट मोमेंट हिंज पे जीरो नहीं है तो स्ट्रक्चर है वो रोटेट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मोमेंट आएगा, जब हिंज के बाउंड मोमेंट लेंगे, हिंज का रिएक्शन जो वर्टिकल रिएक्शन कुछ इस तरीके से आएगा, तो उसका तो कोई मोमेंट हिंज के अबाउट होगा नहीं क्योंकि ये हिंज से ही पास हो रहा है। यहाँ पे मोमेंट होगा ये 2W वाले यूडीएल के कारण और ये W वाले यूडीएल के कारण। ये करेगा इसको क्लॉकवाइज रोटेट, तो इसको हम पॉजिटिव ले लेंगे, ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, इसको नेगेटिव ले लेंगे और जीरो के इक्वल कर देंगे। तो C के अबाउट मोमेंट हो जाएगा, जैसे कि ये C लिख रहे हैं इस पॉइंट को, तो यहाँ पे हो जाएगा 2W into X total load multiply by X by 2 distance, ये आएगा माइनस का, plus W into Y into Y by 2, ये जीरो के इक्वल होगा। और यहाँ से हमारे पास रिलेशन आ जाएगा कि 2x square is equal to y square और y is equal to आ जाएगा रूट एक्स। तो ये एक तो ये यहाँ पे रूट सिर्फ 2 पे ही लगा है, x पे नहीं लगा है, तो ये आंसर होगा, ये ऑप्शन डी होगा। ये करेक्शन कर लेना आपकी, 2 पे ही रूट लगा है बस, सिर्फ x root से बाहर है। नेक्स्ट है 203, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। 203 वैसे तो डिटरमिनेंट स्ट्रक्चर नहीं है तो हम इसको डायरेक्टली नहीं सॉल्व कर सकते, लेकिन कुछ डिफ्लेक्शंस वगैरह की कंडीशन लगा के हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये यहाँ पे यूडीएल लग रहा है थ्रू आउट, तो स्ट्रक्चर है वो सिमेट्रिक है। It means जैसे कि मैं इनकी नंबरिंग कर देती हूँ, ये ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। यहाँ पे वर्टिकल रिएक्शन RA आ रहा है, यहाँ पे वर्टिकल रिएक्शन आ रहा है वो RB है। तो यहाँ पे RA और RB की वैल्यू होगी वो सेम होगी, क्योंकि स्ट्रक्चर भी सिमेट्रिक है और लोडिंग भी सिमेट्रिक है। और सेकंड कंडीशन मिलेगी हमें RA plus RB plus RC will be equal to total vertical load, जो कि है 1 into 10, 10 ton. अब यहाँ पे है सबसे पहले हम RC निकालेंगे। RC निकालने के लिए इस पॉइंट का डिफ्लेक्शन हमें पता है कि जीरो है, क्योंकि यहाँ सपोर्ट लग रहा है तो ये यहाँ पे नीचे नहीं डिफ्लेक्ट हो पाएगा। तो हम कह सकते हैं कि इस वाले पॉइंट पे UDL के कारण जो डिफ्लेक्शन आ रहा है वो डाउनवर्ड है, पॉइंट लोड के कारण जो डिफ्लेक्शन आ रहा है वो अपवर्ड है, और इनका मैग्नीट्यूड सेम है, डायरेक्शन अपोजिट है, तो दोनों का रिजल्टेंट यहाँ पे कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है। तो अगर UDL के कारण हम फॉर्मूला लिखें, UDL के कारण सेंटर पे सिंपली सपोर्टेड बीम में UDL के कारण सेंट्रल पॉइंट पे जो डिफ्लेक्शन होता है वो होता है 5/384 WL raise to power 4 upon EI। ये इक्वल होगा जो कि RC के कारण डिफ्लेक्शन है, ये RC के कारण जो डिफ्लेक्शन है ये उसके इक्वल होगा। RC के कारण डिफ्लेक्शन होगा WL cube upon 48 EI। W की जगह हम लिख देते हैं RC, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट लोड जो है वो RC है जो कि सपोर्ट से रिएक्शन आ रहा है। अब यहाँ से हमें W की वैल्यू पता है, EI और EI तो कैंसिल हो जाएंगे, ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा 5/384 into 48 into LB आएगा is equal to RC। तो अब यहाँ से हम RC के लिए सोल्व कर सकते हैं। L की जगह हम रख देंगे 10, तो L की जगह 10 रख के RC के लिए सोल्व करेंगे इस इक्वेशन को, तो RC की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी 6.25, 384, तो ये आ जाएगा 6.25। अब इस इक्वेशन में RC की वैल्यू रखें तो यहाँ पे RA और RB आ जाएगा हमारे पास। इस इक्वेशन में RC की वैल्यू रखें तो आ जाएगा कि RA plus RB will be equal to 10 minus 6.25, 10 minus 6.25 है तो ये हो जाएगा, ये है, और RA और RB की वैल्यू हो जाएगा ये जो 10 माइनस 6.25 आ रहा है इसका हाफ, क्योंकि ये दोनों, तो RA plus RC की वैल्यू है ये यहाँ से माइनस करेंगे तो यहाँ पे आएगा 3.75, और इससे हमें RA की वैल्यू मिल जाएगी RA is equal to RC will be equal to 1.3.675 में 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा 1.875 किलो न्यूटन। तो ये आ जाएगा एपेज रिएक्शन जो कि पूछा गया है। ऑप्शंस में कोई भी आंसर एग्जैक्टली सही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर सबसे क्लोज आंसर देखें तो हम कह सकते हैं ऑप्शन डी है वो सबसे ज्यादा क्लोज है आंसर के। इसी क्वेश्चन को हम मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से भी कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्टिव एग्जाम के हिसाब से वो उतना क्विक नहीं होता, टाइम कंज्यूमिंग है, तो ये ज्यादा बेटर रहता है। आंसर इसका यही करेक्ट है, मैंने उस मेथड से भी करके वेरीफाई किया है मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 204 क्वेश्चन नंबर में ये इस तरीके से एक बीम गिवन है, इसके एक पॉइंट पे ये मोमेंट लग रहा है। यहाँ पे हमें हमसे पूछा है कि इसका बीएमडी बनेगा वो कैसा बनेगा। तो यहाँ पे ये बीम है, इस वाले एंड का अगर मोमेंट ड्रॉ करें तो इस वाले एंड पे मोमेंट होगा वो एम होगा। इस वाले मोमेंट का बेंडिंग मोमेंट ड्रॉ करें तो यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट जीरो है, क्योंकि यहाँ पे कोई मोमेंट नहीं लग रहा है। यहाँ पे जस्ट एक ये रिएक्शन आ रहा है सपोर्ट का जो कि इसी पॉइंट से पास हो रहा है, तो यहाँ पे कोई भी मोमेंट नहीं आएगा। और इन दोनों के बीच में इसका वेरिएशन होगा वो लीनियर होगा, तो बीएमडी बनेगा वो इस तरीके से बनेगा। वेरिएशन लीनियर कैसे होगा, यहाँ पे जैसे कि रिएक्शन आ रहा है कुछ आरबी, तो यहाँ से इधर की तरफ जाएंगे तो बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन हम लिखेंगे आरबी इंटू एक्स, तो जैसे जैसे एक्स इंक्रीज हो रहा है बेंडिंग मोमेंट की जो वैल्यू है वो इंक्रीज होती जा रही है। तो इस तरीके से डायग्राम बनेगा बीएमडी और ये होगा एक ट्राइंगल। तो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। इस क्वेश्चन में भी आंसर की में आंसर गलत दिया हुआ है, आंसर की में ए आंसर दिया हुआ है जो कि नहीं होगा। नेक्स्ट है 204 ट्रस का क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 205, एक ट्रस का प्रॉब्लम है। इस तरीके से ये तीन वर्टिकल लोड गिवन है और हमें लोड निकालना है मेंबर U2 L2 में। ये वाले डायमेंशन है 4 5 5 मीटर का है स्पैन, ये 5 5 5 एंड 5, बट यहाँ पे ये वर्टिकल वाली जो डायमेंशन है वो नहीं गिवन है। वर्टिकल डायमेंशन नहीं गिवन है तो हम एंगल नहीं निकाल पाएंगे। अगर हम एंगल नहीं निकाल पाते हैं तो हम मेथड्स ऑफ जॉइंट्स नहीं लगा पाएंगे। कुछ सेलेक्टेड मेंबर्स में हम फोर्सेस निकाल सकते हैं बट वो एनफ नहीं होगा U2 L2 का फोर्स निकालने के लिए। जैसे कि यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि इस वाले मेंबर में फोर्स होगा वो जीरो होगा, बट ये वाला जैसे मेंबर है, सॉरी ये वाला जो जॉइंट है, इसको अगर हमने सोल्व करना है, यहाँ पे जो मेंबर है उनमें फोर्सेस निकालने हैं तो हमें थीटा की जरूरत पड़ेगी। और थीटा के लिए या तो हमें एंगल पता हो या फिर ये वर्टिकल वाली डिस्टेंस पता हो तो ही हम इसको सोल्व कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में डेटा गिवन है वो सफिशिएंट नहीं है। जो ट्रस है वो डिटर्मिनेंट है, जो मेंबर है वो 17 है, 3 रिएक्शंस आते हैं तो, और नंबर ऑफ जॉइंट्स है वो 10 है। तो M is equal to 2J minus R वाली कंडीशन फुलफिल हो रही है यहाँ पे। तो स्ट्रक्चर डिटर्मिनेंट है लेकिन डेटा मिसिंग है यहाँ पे क्वेश्चन में। आंसर में इसने दिया है, इसने जो आंसर दिया है उसके अकॉर्डिंग U2 L2 में जो फोर्स आ रहा है वो 10 न्यूटन आ रहा है। अगर U2 L2 में फोर्स 10 न्यूटन है, it means clearly इसमें जो फोर्स आ रहा है वो जीरो के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों वर्टिकली एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। अगर इसमें कोई फोर्स आएगा तो उसका भी इधर कंपोनेंट आएगा और फिर ये दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल नहीं हो सकते कि ये भी 10 टन हो जाए, ये भी 10 टन हो जाए। तो इसका जो आंसर है उसके अकॉर्डिंग U2 L2 में जो फोर्स है वो जीरो है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। U2 L2 में फोर्स जीरो नहीं हो सकता। इसके लिए हम एक सेक्शन कट करते हैं, जैसे कि हमने इस तरीके से कोई सेक्शन कट किया है यहाँ पे, ठीक है, हमने ये सेक्शन कट कर दिया। अब यहाँ पे हम वर्टिकल इक्विलिब्रियम अगर हम देखें इस मेंबर का, ये फ्री बॉडी डायग्राम इसका बना के अगर इसका वर्टिकल इक्विलिब्रियम हम देखें तो यहाँ पे फोर्सेस लग रहे हैं दो, तो ये वाले लोड और एक यहाँ पे आरए पे जो आ रहा है सपोर्ट पे जो रिएक्शन आ रहा है। रिएक्शन पहले हम फाइंड आउट करते हैं।
रिएक्शन ए पे रिएक्शन फाइंड आउट करने के लिए मैं बी के अबाउट मोमेंट जीरो कर रही हूँ। बी के अबाउट मोमेंट जीरो करेंगे तो बी के अबाउट अगर मोमेंट लेंगे तो आर ए के कारण मोमेंट आएगा क्लॉकवाइज, इसको पॉजिटिव ले लेते हैं, माइनस इस 10 टन के कारण जो मोमेंट आएगा वो एंटी क्लॉकवाइज आएगा, वो होगा 10 इंटू 20 माइनस इस 10 टन के कारण जो मोमेंट आएगा वो भी एंटी क्लॉकवाइज आएगा, तो वो आएगा 10 इंटू 20, सॉरी 10 इंटू 10, क्योंकि ये वाली जो डिस्टेंस है ये 10 है। ये वाला जो 10 टन का लोड है ये तो बी से पास हो रहा है, तो इसके कारण कोई मोमेंट नहीं आएगा। तो इस तरीके से अगर हम आर ए की वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगा 300 डिवाइडेड बाई 20, तो आर ए हमारा आ रहा है 15 टन। It means यहाँ पे जो वर्टिकली लोड लग रहा है ये 15 टन है। अब हमने जो ये सेक्शन कट किया है इसका जो लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट है उसका अगर हम वर्टिकल इक्विलिब्रियम देखें, सिग्मा we उसका जीरो करें तो टोटल अपवर्ड फोर्स आ रहा है 15 टन, डाउनवर्ड फोर्स आ रहा है 20 टन। तो इसको बैलेंस कौन करेगा? इसको बैलेंस करना पड़ेगा U2 L2 को। U2 L2 ही इंक्लाइंड मेंबर है, क्योंकि U2 U3 और L2 L3 तो हॉरिजॉन्टल मेंबर हैं, तो इनमें कोई फोर्स होगा भी अगर तो वो हॉरिजॉन्टल ही होगा, वो इसको बैलेंस नहीं कर पाएगा। तो इसको बैलेंस, वर्टिकल के इक्विलिब्रियम को बैलेंस करने के लिए U2 L2 में कुछ फोर्स होगा जिसका वर्टिकल डायरेक्शन में कोई कंपोनेंट आएगा, जो कि ये डिफरेंस आ रहा है इन दोनों के बीच का, उसको बैलेंस करेगा। तो इस तरीके से ये प्रूव हो गया कि U2 L2 में फोर्स जीरो के इक्वल नहीं होगा। तो आंसर है वो गलत है, डेटा इनसफिशियंट है। कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है 206। क्वेश्चन 206 काफी सिंपल है। इस तरीके से कैंटिलीवर बीम है जिसमें एक पॉइंट लोड लग रहा है, एक मोमेंट लग रहा है। हमें ए पॉइंट पे मोमेंट निकालना है। एक चीज यहाँ पे डेटा मिसिंग है, ये जो मैंने मार्क किया डिस्टेंस यहाँ पे गिवन होनी चाहिए, ये बाय मिस्टेक बुक वालों ने नहीं दिए, तो ये आप इस तरीके से डिस्टेंस मार्क कर लेना अपनी बुक में। अब ए के अबाउट मोमेंट लिखेंगे तो 2T के कारण एक मोमेंट आएगा जो कि क्लॉकवाइज आएगा, 2T into 2। ये वाला जो बेंडिंग मोमेंट है 4 टन मीटर का, इसकी डायरेक्शन है ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो इसको हम माइनस का लेंगे, नेगेटिव लेंगे, तो 4T, तो यहाँ पे MA will be equal to 0, तो ए पे कोई भी मोमेंट नहीं आएगा और इसका आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा 0। नेक्स्ट है 207। 207 टाइप का सेम क्वेश्चन एक हम पहले कर चुके हैं। ये वाली जो प्रॉब्लम है कि इस तरीके से दोनों साइड इक्वल ओवरहैंग है और ये यहाँ पे एक सिंपली सपोर्टेड बीम है। तो इसका बीएमडी बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, ये हम पहले के क्वेश्चंस में डिस्कस कर चुके हैं। ये यहाँ पे वेरिएशंस होगा, ये पैराबोलिकली होगा। ये है यहाँ पे मैक्सिमम होगिंग मोमेंट और ये है मैक्सिमम सेगिंग मोमेंट। तो यहाँ पे ये दोनों इक्वल हो, इसके लिए कंडीशन होती है कि अगर ये टोटल लेंथ L है तो ये वाली जो ओवरहैंग है इसकी वैल्यू होगी 0.207 L, और ओवरहैंग है वो इक्वल है बोथ साइड, तो इधर भी होगा 0.207 L। इसका डेरिवेशन मैंने क्वेश्चन नंबर 176 में किया है, तो आप वहां जाके उसका डेरिवेशन देख सकते हो कि ये कैसे आया। अब यहाँ पे इसने पूछा है कि L और L1 का रेशियो पूछा है। अब ये 0.207 है, ये भी 0.207 है, तो बची हुई बीच की जो लेंथ है वो हो जाएगी 0.586। ये हो गया 0.586। इसने पूछा है रेशियो L1 की L1 into a constant L, L1 upon L का बेसिकली रेशियो क्या होगा। L1 upon L की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी, L1 हमारा है 0.207, L है 0.586, तो इस ये आ जाएगा कुछ 0.35 आएगा, ये 0.35 आ जाएगा। तो यहाँ से ये रिलेशन आ गया कि 0.35 इंटू L। तो इस तरीके से इसका आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। अगर 176 किया तो ये भी हो जाएगा, बस क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग है, वहां पे कुछ और पूछा है, कोई और लेंथ पूछी है, यहाँ पे कोई दूसरी लेंथ पूछी है। कंसेप्ट ऑफ फॉर्मूले जो होंगे वो सेम ही होंगे। अगर आप सोम के लेक्चर वीडियो देख रहे हो तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप वीडियोस को सीरीज में देखें, क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि कोई नई कंसेप्ट आया है, मैंने एक लेक्चर वीडियो में उसको कवर कर लिया है, वो सेम कंसेप्ट अगर कहीं पे यूज होता है तो उतना डेप्थ में फिर हम बार बार उसमें नहीं जाते हैं, तो इसलिए पुराने कंटिन्यूटी में देखेंगे वीडियोस तो प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट है 208, जो कि क्वेश्चन तो वैसे स्टील का है लेकिन यहाँ पे सोम के चैप्टर में दे दिया है। क्वेश्चन 208 में इस तरीके से ये रिवेट्स लगे हुए हैं चार, और यहाँ पे एक असेंट्रिक लोड लग रहा है। इस असेंट्रिक लोड के कारण एक तो डायरेक्ट शियर आएगा प्लस टॉर्जन आएगा, और टॉर्जन के कारण शियर आएगा। तो जो डायरेक्ट शियर होगा उसकी तो वही डायरेक्शन होगी जो कि इस फोर्स की है, तो वो तो चारों रिवेट्स पे डाउनवर्ड होगा। ये इस तरीके से हो गया डायरेक्ट शियर चारों रिवेट्स पे। इसके साथ में एक ट्विस्टिंग के कारण शियर आएगा और उसकी डायरेक्शन हर एक रिवेट पे अलग होगी।
उसकी डायरेक्शन कुछ ऐसी होगी कि जैसे हम देखें यहाँ से तो ऐसा लग रहा है कि ये जो रिवेट्स वाला जो स्ट्रक्चर है ये इसको इस तरीके से क्लॉकवाइज घुमाने की ट्राई कर रहा है। तो हर एक स्ट्रक्चर पे इस तरीके से शीयर लगेगा कि वो इसको क्लॉकवाइज रोटेट करने का ट्राई करे सेंट्रोइड के अबाउट। तो पहले तो हम इसका सेंटर मार्क करते हैं और सेंटर से सारे रिवेट्स को कनेक्ट करते हैं। ये सेंटर मार्क कर दिया हमने और ये सेंटर से सारे रिवेट्स को कनेक्ट कर दिया। अब इसके परपेंडिकुलर होगी डायरेक्शन जो होगी ट्विस्टिंग वाले शीयर की, और वो कुछ इस तरीके से होगी कि हर एक पर्टिकुलर रिवेट को वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दे, और इसलिए हर एक रिवेट पे जो ट्विस्टिंग वाले शीयर की डायरेक्शन होगी वो अलग होगी। तो ट्विस्टिंग वाले शीयर की डायरेक्शन होगी हर एक रिवेट पे कुछ इस तरीके से होगी। ये जो ब्लू वाले एरो मैंने दिखाए हैं यहाँ पे, ये डिनोट कर रहे हैं ट्विस्टिंग वाले शीयर की डायरेक्शन। ये डायरेक्शन निकालने के दो रूल्स होते हैं। फर्स्ट कि सेंटर से इस पर्टिकुलर रिवेट को मिलाने वाली जो लाइन है इससे ट्विस्टिंग शीयर की डायरेक्शन 90 डिग्री होगी। ये एंगल 90 होगा, यहाँ पे ये वाला एंगल 90 होगा, ये एंगल 90 होगा और यहाँ पे ये वाला एंगल 90 होगा। First condition. Second condition है कि ये रिवेट्स को अगर ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है तो ये ट्विस्टिंग शीयर भी रिवेट्स को क्लॉकवाइज रोटेट करना चाहिए। तो यहाँ से सेंटर पॉइंट के अबाउट देखें तो ये भी क्लॉकवाइज जा रहा है, ये भी क्लॉकवाइज जा रहा है, ये भी क्लॉकवाइज जा रहा है, ये भी क्लॉकवाइज जा रहा है। तो इस तरीके से डायरेक्शन आ गई। अब हमें पता है कि दो वेक्टर्स हैं, उनका हम रिजल्टेंट निकालते हैं तो उनका रिजल्टेंट ये होता है a square plus b square plus 2ab cos theta पूरे का रूट। अब ये मैक्सिमम कब होगा? ए और बी तो सेम है, तो ट्विस्टिंग वाला शेयर आएगा और जो डायरेक्ट शेयर आएगा उन दोनों का मैग्नीट्यूड हर एक रिवेट के लिए सेम होगा, बट ये थीटा की वैल्यू अलग अलग होगी। थीटा को अगर हम डायग्राम में मार्क करें हर एक के लिए तो ये कुछ ऐसा। तो यहाँ पे ये ग्रीन कलर में मैंने मार्क किया थीटा, जो कि ट्विस्टिंग शेयर और डायरेक्ट शेयर के बीच का एंगल होगा, जो रिजल्टेंट निकालने में यहाँ पे यूज होगा। जो यहाँ पे ये वाला एंगल, इन दोनों के बीच में ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। तो चारों को कंपेयर करें तो थीटा सबसे कम किसके लिए है? अगर इसकी नंबरिंग करें, नंबरिंग भी इसने नहीं की है बुक में, तो नंबरिंग भी आप इस तरीके से कर लीजिएगा। इसने यहाँ पे ऐसे लिया, इसको 1 लिया है, इसको इसने 2 लिया है, इसको इसने 3 लिया है और इसको इसने 4 लिया है। तो आप इस तरीके से नंबरिंग कर लीजिए। अब अगर हम देखें तो रिवेट 2 और रिवेट 4 के लिए थीटा की वैल्यू कम है और ये इक्वल ही है दोनों के लिए, ये थीटा और ये थीटा, तो कम होगी थीटा की वैल्यू 2 और 4 के लिए, तो रिजल्टेंट होगा वो इनके लिए ज्यादा आएगा। यहाँ पे देखें तो थीटा की वैल्यू ज्यादा है तो रिजल्टेंट होगा वो छोटा आएगा। तो मैक्सिमम स्ट्रेस किस पे आएगा? 2 पे और 4 पे। ये कंडीशन थी जब सारे रिवेट्स इक्वल डिस्टेंस पे थे। अगर ऐसा नहीं हो, सारे रिवेट्स इक्वल डिस्टेंस पे नहीं है, तो वो रिवेट जो फार लोकेटेड है उसके लिए ट्विस्टिंग शियर का मैग्नीट्यूड सबसे ज्यादा होगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 209। 209 भी काफी सिंपल है। यहाँ पे इसने एक 10 टन का लोड लगा दिया है और ई पे मोमेंट पूछा है। आप लोग को कंफ्यूजन हो सकता है स्ट्रक्चर को देखते हुए, लेकिन हमें स्ट्रक्चर को नहीं देखना, हमें जस्ट फोर्सेस का मोमेंट निकालना है। ई पे एक तो फोर्स आएगा इस तरीके से, जो वर्टिकल रिएक्शन आएगा वो ई से ही पास हो रहा है, तो उसके कारण ई पे कोई मोमेंट नहीं आएगा। First thing. Second thing है कि ये फिक्स एंड है, तो यहाँ पे हो सकता है मान लिया हमने मोमेंट एम ई है, और मोमेंट एम ई किसके इक्वल होगा? स्ट्रक्चर पे बाकी सारे लोड्स और रिएक्शंस की वजह से जो मोमेंट आ रहा है उसके इक्वल। बाकी यहाँ पे कुछ भी नहीं लग रहा है, कोई दूसरा सपोर्ट भी नहीं है। ये लग रहा है एक लोड 10T, are का तो जीरो हो गया। अब 10T का अगर हम देखें तो हम मोमेंट निकालने के लिए जो फोर्स की डायरेक्शन है और जिस पॉइंट के अबाउट मोमेंट निकाल रहे हैं उनके दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस को मल्टीप्लाई करते हैं फोर्स के मैग्नीट्यूड से। यहाँ पे आप देखोगे तो ये 10T वाला फोर्स है, ये तो ई से ही पास हो रहा है, इस तरीके से डाउनवर्ड जा रहा है और डाउनवर्ड ये ई से ही पास हो रहा है, तो डिस्टेंस यहाँ पे जीरो हो जाएगी। 10T multiply by 0 होगा, 10T का मोमेंट होगा, तो इस तरीके से एम ई जीरो के इक्वल हो जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है 210। क्वेश्चन 210 में एक कंपोजिट मेंबर गिवन है। इस तरीके से कंपोजिट मेंबर बनाया है, जहाँ पे यहाँ पे एक ए मटेरियल की एक रोड लगी हुई है, यहाँ पे दूसरी मटेरियल बी की रोड लगी हुई है। यहाँ पे एक रिजिड बार से कनेक्टेड है और दूसरी साइड फिक्स्ड सपोर्ट है। रिजिड बार से कनेक्ट करने के कारण इनमें जो डिफॉर्मेशन होगा वो दोनों में सेम होगा। दोनों की जो इनिशियल लेंथ सेम है तो फाइनल लेंथ भी सेम ही रहेगी, क्योंकि ये रिजिड बार से कनेक्टेड है। इसका टेम्परेचर जो पहले 25 डिग्री सेंटीग्रेड था, इंक्रीज करके वो 45 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया गया है। तो अब यहाँ पे लेंथ में एक्सपेंशन होगा और किस में कितना एक्सपेंशन होता है ये डिपेंड करता है मटेरियल की प्रॉपर्टी पे। तो ए का कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन ज्यादा है तो ए ज्यादा एक्सपेंड होना चाहिए, बी का बी कम एक्सपेंड होना चाहिएगा। बट ये रिजिड बार से कनेक्टेड है तो ए का जो थर्मल एक्सपेंशन एक्चुअल होना था उससे कुछ कम होगा और बी का जो थर्मल एक्सपेंशन था वो इससे कुछ ज्यादा। जैसे कि ए का हम जो थर्मल एक्सपेंशन होना था मैं उसको डेल्टा ए से डिनोट कर रही हूँ, बी का अगर फ्रीली होता तो डेल्टा बी होता, तो डेल्टा ए डेल्टा बी से ज्यादा हो, बट ये कनेक्टेड है तो दोनों में सेम होगा। तो डेल्टा ए का जो एक्चुअल एक्सपेंशन हो रहा था इससे ये थोड़ा डिक्रीज होगा और डेल्टा बी का जो एक्चुअल एक्सपेंशन हो रहा था इससे ये थोड़ा इंक्रीज होगा। तो डेल्टा ए में डिक्रीज हो रहा है, it means delta A है वो कंप्रेशन में है, डेल्टा बी में इंक्रीज हो रहा है, it means delta B है वो टेंशन में है। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हो कि ए ज्यादा एक्सपेंड होना चाहेगा बट बी उसको नहीं अलाउ करेगा, वो उसको वापस से कंप्रेस करेगा इनवर्ड्स। तो इस तरीके से ए में कंप्रेशन आएगा। बी जितना एक्सपेंड होना चाहता है, ए चाहेगा कि ये उससे ज्यादा हो, तो ये इसको स्ट्रेच करेगा और इस तरीके से बी में आएगा वो टेंशन आएगा। तो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है 210। 201 में क्लोजली कॉइल्ड हेलिकल स्प्रिंग है जिसकी रेडियस are है और इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो एन है। जैसे ये एक टर्न हुआ, ये दूसरा टर्न हुआ, तो इस तरीके से नंबर ऑफ टर्न है वो एन है और उसमें एक एक्सियल लोड डब्ल्यू लग रहा है। रेडियस यहाँ पे जो है वो आर है। मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो कोफिशिएंट है वो सी है। मोस्टली इसको काफी बार एन या जी से भी डिनोट किया जाता है, तो वही कोफिशिएंट है। यहाँ पे इसने सी से डिनोट किया है। हमें डिफ्लेक्शन निकालना है कॉइल का। अगर डब्ल्यू लोड हम लगाते हैं एक्सियल लोड तो डिफॉर्मेशन होगा वो कितना होगा। तो इस तरीके से कोई क्लोजली कॉइल्ड हेलिकल स्प्रिंग है, यहाँ पे डब्ल्यू फोर्स लग रहा है, एक्सियल फोर्स, तो डब्ल्यू है वो इस तरीके से लग रहा है, तो डब्ल्यू के कारण यहाँ पे टॉर्जन आएगा क्योंकि वो कुछ डिस्टेंस पे लग रहा है, तो डब्ल्यू के कारण टॉर्जन आएगा और टॉर्जन के कारण यहाँ पे स्प्रिंग में कुछ एंगुलर डिफ्लेक्शन थीटा आएगा। तो पहले हम एंगुलर डिफ्लेक्शन थीटा कैलकुलेट करेंगे, फिर हम थीटा को आर से मल्टीप्लाई कर देंगे लीनियर डिफ्लेक्शन निकालने के लिए। तो थीटा निकालने के लिए जो फॉर्मूला एक काफी पॉपुलर सा होता है, ये पहले भी हमने यूज किया है, T upon J, T upon J is equal to C theta divided by L। यहाँ पे जो वायर है, ये वायर जैसे ये वायर है जिसकी स्प्रिंग बनी हुई है, तो इस वायर की रेडियस है वो स्मॉल are है और इसका डाया है, हम भी उसको डाया की फॉर्म में लिख देते हैं। इसके बाद हम आर की वैल्यू रख देंगे d is equal to 2r। तो d हमने मान लिया कि जो वायर है उसका डाया है। टी की वैल्यू हो जाएगी W into centre से डिस्टेंस, W यहाँ पे लग रहा है, ये डिस्टेंस होगी, ये रेडियस are के इक्वल होगी जो कि जो स्प्रिंग है उसकी रेडियस है, तो ये हो जाएगा W into R. J होता है ये एंगुलर मोमेंट स्प्रिंग के लिए, जो हो जाएगा, वायर जिस मटेरियल का बनाया हुआ है उसका डाया डी है, तो इसका एंगुलर ये पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा pi by 32 d raise to power 4 is equal to C into theta, जो कि हमें निकालना है एल। एल यहाँ पे इस स्प्रिंग की टोटल लेंथ है और इस स्प्रिंग में एक एन टर्न है, स्मॉल एन है ना, वो टर्न है यहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स। तो एक टर्न में टोटल कितनी लेंथ होगी, इस तरीके से अगर एक टर्न हमने बनाना है तो उसकी लेंथ होगी 2 पाई are length का वायर लगेगा उसमें, और अगर एन टर्न बनाने हैं तो टोटल कितनी लेंथ लगेगी, 2 पाई are into N. तो एल की वैल्यू हमारे पास आ गई 2 पाई are into N. ध्यान रखना है कैपिटल आर और ये स्मॉल डी का। कैपिटल आर जो वायर स्प्रिंग का जो सर्कल बना हुआ है उसकी रेडियस है, ये स्मॉल are और स्मॉल डी है। ये वायर जो है, जिस वायर से ये स्प्रिंग बनी हुई है उस वायर की रेडियस है। तो यहां से थीटा की वैल्यू आ जाएगी 64 पाई, ये W 64 pi r square into N, यहाँ पे आ जाएगा pi d raise to power 4 into theta, sorry into C, theta तो निकाल रहे हैं, तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। तो जो जनरल यहाँ पे ये एक्सप्रेशन आएगा वो ये आया है यहाँ पे एंगुलर डिफ्लेक्शन थीटा की टर्म में, ये थीटा है, एंगुलर डिफ्लेक्शन अगर थीटा है, रेडियस are है, तो लीनियर ये वाला जो डिफ्लेक्शन होगा डेल्टा, ये होगा are into theta. तो अगर हम इसको आर से मल्टीप्लाई करें तो हमारा लीनियर डिफ्लेक्शन आ जाएगा, जो कि क्वेश्चन में पूछा है। अगर एंगुलर डिफ्लेक्शन पूछा होता तो पूछा होता एंगल कितना होता है, इसने डिफ्लेक्शन बोला है जस्ट, मींस लीनियर डिफ्लेक्शन पूछा है। तो यहाँ पे हम इसको आर से मल्टीप्लाई कर देंगे और डी को इसने आर की टर्म में दिया है तो हम d is equal to 2r रख देंगे। तो 64 W R cube बन जाएगा, multiply by N, d raise to power 4 की जगह हम लिखेंगे 2r, तो 2r raise to power 4 into c। इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये 2 रेज टू पावर 4 16 आएगा, तो ऊपर 64 में से 16 जाए डिवाइड करेंगे तो 4 बचेगा, 4 W R cube N divided by R raise to power 4 into C। तो इस तरीके से आ जाएगा, ऑप्शन डी है ये आंसर आ जाएगा।
ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आप एक दो बार क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे और उसको डिराइव करोगे तो हो जाएगा। याद रखना डिफिकल्ट है क्योंकि ये काफी सारी टर्म आ रही है और आर डी एन इन सब में कंफ्यूज हो जाओगे। तो इस तरीके से आप इसको सिंपली डिराइव कर सकते हो। कुछ नहीं किया हमने, एक फॉर्मूला लगाया है और यहाँ पे जे और एल की वैल्यू रखी है बस। तो आंसर आ गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट में पूछा है कि स्ट्रेस डेवलप्ड होगा वो कितना होगा। तो हमें पता है T upon J is equal to tau upon R, तो T upon J is equal to tau upon R करके हम स्ट्रेस निकाल लेंगे। तो वायर के लिए हमें स्प्रिंग निकालना है जिसकी की जो रेडियस है वो आर है। तो इस तरीके से टी हो जाएगा वो W into are हो जाएगा। जे की जगह हम लिख देंगे pi by 32 d raise to power 4 is equal to tau into R। इसको सोल्व करेंगे तो टो की वैल्यू आ जाएगी ये W R R divided by pi d raise to power 4 ऊपर 320 आ जाएगा, 32 आ जाएगा सॉरी। और डी की यहाँ पे वैल्यू रखेंगे 2R ये स्मॉल are into 32, D की जगह 2R रखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ये पाई है ही, डी की जगह 2R रखेंगे तो 2R raise to power 4, तो ऊपर 2 बचेगा, W बचेगा, R बचेगा, नीचे आ जाएगा पाई आर क्यूब। ये r raise to power 4 है, ये आर है तो कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आंसर जो होगा 2 1 वो हो जाएगा ऑप्शन बी, नीचे पाई आर क्यूब है ऊपर 2WR है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन 213 में पूछा है कि रैंकाइन फॉर्मूले से रिटेनिंग वॉल पे अर्थ प्रेशर होगा वो कितना होगा। तो एक्टिव अर्थ प्रेशर की कंडीशन होती है रिटेनिंग वॉल में, तो जो फॉर्मूला लगेगा वो एक्टिव अर्थ प्रेशर का लगेगा। और एच लेंथ की अगर कोई रिटेनिंग वॉल है तो उसके बॉटम में जो प्रेशर होगा वो इस तरीके से होगा KA into WH। KA यहाँ पे है coefficient of active earth pressure जो होता है 1 minus sine phi upon 1 plus sine phi। इसने यहाँ पे कैपिटल भी दिया है, it means इसने प्रेशर की इंटेंसिटी नहीं पूछी है, इसने पर यूनिट लेंथ प्रेशर पूछा है, या हम कह सकते हैं कि per unit length pressure force पूछा है, जो कि इक्वल होगा इस प्रेशर डायग्राम के एरिया के इक्वल। तो प्रेशर डायग्राम का एरिया निकालेंगे तो ट्रायंगल है तो हाफ इंटू बेस, बेस की जगह हो जाएगा KAWH into height H। तो इसमें यहाँ पे KA की वैल्यू ये रख देंगे तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा वो ऑप्शन ए आ जाएगा, 1/2 WH square 1 minus sine phi upon 1 plus sine phi। Next है 214, ये भी काफी सिंपल है। सिंपल यहाँ पे एक एम की इक्वेशन गिवन है, x minus S x cube upon L square. पूछा है कि अगर बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन ये है तो शियर फोर्स कहाँ पे जीरो होगा, x की वैल्यू कितनी हो कि शियर फोर्स है वो जीरो हो जाए। तो शियर फोर्स जीरो हो, पहले तो शियर फोर्स होगा वो होगा बेंडिंग मोमेंट के डिफरेंशिएशन के इक्वल, तो dm by dx will be equal to F shear force, SF लिख देती हूँ। इसके बाद a x का 1 हो जाएगा, x cube का डिफरेंशिएट करेंगे 3x square divided by L square, ये है। अब बोला है कि ये जीरो कब होगा, तो इसको जीरो के इक्वल पुट कर देंगे और a तो कांस्टेंट है तो ये जीरो नहीं होगा, तो ये वाली टर्म है ये जीरो होगी, ये जीरो होगी तो 1 is equal to 3x square upon L square, और यहाँ से L की वैल्यू आ गई हमारे पास, L equal हो जाएगा यहाँ पे L by root 3, x equal हो जाएगा L by root 3 के, ये L by root 3 will be equal to x, तो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 215। 215 में पूछा है कि जो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होगा वो कितना होगा। तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए इसके लिए कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होता है वो क्या होता है, और मैंने पहले बताया है कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस या फिर हम इसको एक्सियल स्ट्रेस भी बोलते हैं, ये होता है PD by 40, और जो हुप स्ट्रेस होता है वो होता है PD by 2T, who 2, तो PD by 40 हो गया सिग्मा एल एक्सियल स्ट्रेस या फिर हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। अब हमें पता है कि स्ट्रेन होता है वो P by जो स्ट्रेस डिवाइडेड बाई E होता है वो स्ट्रेन होता है, तो सिग्मा एल बाई E होगा वो स्ट्रेन हो जाएगा, जो कि होगा PD by 4 TE। यहाँ पे इसने D की फॉर्म में नहीं R की फॉर्म में लिखा है, तो D की जगह हम 2R लिखेंगे तो ये आ जाएगा, D की जगह यहाँ 2R लिखेंगे तो ऊपर आ जाएगा PR divided by 2TE, और आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है 216 कि the neutral axis of a beam cross section must, कौन सी कंडीशन मस्ट है न्यूट्रल एक्सिस के लिए। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमें मोस्ट जो एक्यूरेट आंसर होता है वो सेलेक्ट करना पड़ता है। काफी बार ऐसे स्टेटमेंट दो या तीन स्टेटमेंट गिवन है जो दिखने में लगता है कि सारे सही है, बट वहां पे ऑल ऑफ the above option होता नहीं है। अगर ऑल ऑफ the above होगा तो हम वो कर देंगे, तो फिर हमें सब में से ज्यादा मोस्ट एक्यूरेट स्टेटमेंट होता है वो चूज करना होता है।
तो अब यहाँ पे तीन स्टेटमेंट गिवन है, तो तीनों में से जो मोस्ट एक्यूरेट होगा वो आंसर होगा। ऑप्शन बी ए में बोला है कि pass through the centroid of the axis. हाँ, neutral axis centroid of the axis से पास होती है। सेकंड में बोला है from equidistance from top of bottom, मतलब टॉप की जो लेयर है, टॉप है जो सेक्शन का और जो बॉटम है उनसे इक्वी डिस्टेंस पे होगा। तो ये कंडीशन हमेशा नहीं एक्यूरेट होगी, ये कंडीशन कुछ स्पेशल केसेस में एक्यूरेट होगी। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे ये दो डिफरेंट टाइप के सेक्शंस लिए हैं, एक ये रेक्टेंगुलर सेक्शन है, दूसरा एक टी सेक्शन है। तो जो ये सेकंड वाला स्टेटमेंट है कि न्यूट्रल एक्सिस होगी वो टॉप और बॉटम से इक्वी डिस्टेंस पे होगी, ये यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल लाइन शो की हुई है ये न्यूट्रल एक्सिस है, यहाँ पे ये न्यूट्रल एक्सिस है। तो YT is equal to YB की कंडीशन यहाँ तो फुलफिल हो रही है, लेकिन यहाँ पे तो नहीं होगी क्योंकि टॉप में एरिया ज्यादा है, टॉप में की तरफ एरिया ज्यादा है तो ये YT कम होगा, YB होगा वो ज्यादा होगा, क्योंकि न्यूट्रल एक्सिस होती है वो ए सेंट्रोइड से पास होती है, तो अगर ऊपर की तरफ एरिया ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है तो न्यूट्रल एक्सिस ऊपर की तरफ ट्रांसफर हो जाएगी। तो ये कंडीशन यहाँ पे नहीं एप्लीकेबल हो रही है। स्टेटमेंट सी में जो कंडीशन गिवन है कि एक्सिस ऑफ सिमेट्री है सेक्शन की, उससे पास होगी। तो अब अगर हम टी सेक्शन की बात करें तो ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री तो नहीं है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री तो ये है, लेकिन अगर बेंडिंग हो रही है वो इस प्लेन के अबाउट बेंडिंग हो रही है तो न्यूट्रल एक्सिस यही होगी। तो ये दोनों स्टेटमेंट कुछ कंडीशंस में सही होते हैं, कुछ में नहीं होते हैं। तीनों को कंपेयर करें तो option A most of the time accurate होता है, तो आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट में 217 में पूछा है कि एक बीम है एल लेंथ की, दोनों एंड पे सिंपली सपोर्टेड और इस बीम के सेंटर पे एक मोमेंट का कपल लग रहा है, concentrated bending couple of moment. Couple of moment मतलब दो मोमेंट है वहां पे, इस तरीके से दो मोमेंट यहाँ पे लग रहे हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे अगर हम RA और RB निकालें तो RA भी जीरो होगा, RB भी जीरो होगा, क्योंकि अगर RA के अबाउट में मोमेंट की इक्वेशन लिखूंगी तो ये और ये दोनों मोमेंट एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, तो RB के कारण कोई भी मोमेंट नहीं आएगा। सेकेंड थिंग, अगर इस वाले पॉइंट पे जहाँ पे कपल लग रहा है वहां पे अगर वो मोमेंट की बात करें तो मोमेंट m होगा और बाकी throughout the beam bending ये जो बेंडिंग मोमेंट होगा ये जीरो होगा। तो इस तरीके से इसका आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। इसने पूछा है कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे होगा, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट उसी पॉइंट पे होगा जहां पे ये कपल लग रहा है, उसकी वैल्यू m होगी और उसके लेफ्ट और राइट में बेंडिंग मोमेंट होगा वो जीरो होगा, क्योंकि RA और RB के में कोई भी रिएक्शंस नहीं आ रहे हैं। तो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन 218 में एक कैंटिलीवर बीम है जिसका क्रॉस सेक्शन है वो रेक्टेंगुलर है। यहाँ पे लोडिंग की डायरेक्शन चेंज कर दी गई है। नॉर्मली हम जो क्वेश्चन अभी तक हमने सॉल्व किए हैं, कैंटिलीवर बीम में जो लोडिंग लग रही होती है वो वर्टिकली लग रही होती है और वहां पे आई जो होता है वो फिर BD cube by 12 होता है, क्योंकि एक्सिस ऑफ बेंडिंग है वो हॉरिजॉन्टल है। इस क्वेश्चन में यहाँ पे लोडिंग की कंडीशन डायरेक्शन चेंज कर दी है, लोडिंग है वो हॉरिजॉन्टल है। तो अब यहाँ पे एक्सिस ऑफ बेंडिंग क्या होगी और डायग्राम जो ये आई जो होगा ये किस तरीके से निकालेंगे, कौन सी पैरेलल साइड होगी, कौन सी परपेंडिकुलर साइड होगी। तो इसके लिए एक 3D diagram देखते हैं कैंटिलीवर बीम का। तो ये एक कैंटिलीवर बीम है। मोस्टली हमारी जो लोडिंग लग रही होती है वो इस तरीके से लग रही होती है, वर्टिकली डाउनवर्ड, और ये H है और ये वाली जो डायमेंशन है ये इसकी विड्थ है, इसको हम B से डिनोट कर रहे हैं। यहाँ पे एक्सेस वर्टिकल लोडिंग के लिए जो एक्सेस ऑफ बेंडिंग होती है वो ये वाली एक्सेस होती है, जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस है ये वाली जो एक्सेस है। लेकिन अगर लोडिंग इस तरीके से लगा दी जाए, हॉरिजॉन्टल लोडिंग अगर हो तो एक्सेस ऑफ बेंडिंग होगी वो ये वाली वर्टिकल लाइन होगी। हॉरिजॉन्टल लोडिंग के कारण एक्सेस ऑफ बेंडिंग होगी वो वर्टिकल होगी, इसमें इधर की साइड कंप्रेशन आएगा, इधर की साइड पे टेंशन आएगा और वर्टिकली एक्सेस ऑफ बेंडिंग होगी। अब वर्टिकली एक्सेस ऑफ बेंडिंग के लिए अगर हम आई निकालेंगे तो पैरेलल वाली साइड हो जाएगी H into perpendicular वाली साइड, परपेंडिकुलर वाली साइड यहाँ पे B है जो कि साइड है कैंटिलीवर की, तो ये B cube divided by 12 और क्वेश्चन में हमसे Z पूछा है तो Z हो जाएगा H B cube divided by 12 divided by B by 2, क्योंकि न्यूट्रल एक्सिस यहाँ पे बीच में मिड में कहीं होगी और न्यूट्रल एक्सिस से जो टॉप जो फारमोस्ट जो पॉइंट है कंप्रेशन यहाँ पे मैक्सिमम होगा और टेंशन होगा वो यहाँ पे मैक्सिमम होगा, तो y की वैल्यू b by 2 हो जाएगी और z आ जाएगा यहाँ पे h b square divided by 6। तो ऑप्शन के हिसाब से देखते हैं आंसर क्या होगा। तो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, b square h by 6। Next question काफी सिंपल है। एक सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट है जिसका डायमीटर d है और उसमें टॉर्क लग रहा है यहाँ पे T और स्ट्रेस पूछा और यहाँ पे मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा गया है। तो सबसे पहले तो हम मैक्सिमम शियर स्ट्रेस निकालेंगे जो कि इस फॉर्मूले से हम निकालेंगे, tau is equal to R। यहाँ से टाउ की शियर स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी T into J।
J होगा यहाँ पे तो T into R divided by J, T into R की जगह हम D by 2 लिख देते हैं, आंसर D की डाया की फॉर्म में है। J की जगह लिखेंगे pi by 32, polar moment of inertia D raise to power 4 into D by 2, तो यहाँ से ये आ जाएगा 16 T by pi D cube. ये आया हमारा यहाँ पे शियर स्ट्रेस को टॉ से या क्यू से डिनोट करते हैं, लेकिन इसने शियर स्ट्रेस नहीं पूछा है, इसने पूछा है कि नॉर्मल स्ट्रेस। नॉर्मल स्ट्रेस कंप्रेसिव और टेंसाइल स्ट्रेसेस होते हैं, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेसेस होंगे प्रिंसिपल स्ट्रेसेस। तो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे। प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का ये फॉर्मूला होता है P1 plus P2 by 2 plus minus P1 minus P2 by 2 इसका whole square plus Q square का रूट। तो इस तरीके से यहाँ पे कोई कंप्रेसिव या टेंसाइल फोर्सेस तो इस मेंबर पे कोई आ नहीं रहे हैं, लग तो सिर्फ एक टॉर्क ही रहा है। तो P1 और P2 तो जीरो हो जाएंगे क्योंकि कोई भी यहाँ पे टेंसाइल या कंप्रेसिव फोर्सेस नहीं लग रहे हैं, और सिग्मा जो हो जाएगा प्रिंसिपल स्ट्रेस वो इक्वल हो जाएगा Q के। तो इस तरीके से आंसर तो ऑप्शन बी ही आएगा, बट यहाँ पे पूछा इसने नॉर्मल स्ट्रेस है, तो ये नॉर्मल स्ट्रेस इस तरीके से निकालेंगे। मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा है जो कि प्रिंसिपल स्ट्रेसेस होते हैं, और हमें ये प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का फॉर्मूला पता है। नेक्स्ट करते हैं 220। 220 डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड है। यहाँ पे E की वैल्यू गिवन है 200, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जिसको N भी बोला जाता है, G भी बोला जाता है, तो इसकी वैल्यू है 80। मैं इसको N से रिप्रेजेंट कर रही हूँ आगे के इक्वेशंस में, ये 80 है। और हमें एक फॉर्मूला पता है कि E is equal to 2N 1 plus mu होता है। यहाँ से हमें म्यू निकालना है, पॉइजन्स रेशियो पूछा है यहाँ पे जो कि म्यू होता है, तो 1 plus mu is equal to 200 divided by 80 into 2, जो कि यहाँ पे इक्वल होगा 1.25 के। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि म्यू की वैल्यू होगी वो 0.25 होगी, पॉइजन्स रेशियो होगा वो 0.25 होगा, तो आंसर होगा वो ऑप्शन सी आ जाएगा। इस क्वेश्चन का भी आंसर की में गलत आंसर गिवन है, वहां पे ई गिवन है जो कि नहीं होगा, करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। तो इस लेक्चर वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।